हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं तेरह ऐसे साइन एंड सिम्टम्स के बारे में, तेरह ऐसे लक्षणों के बारे में जो कि आपके अंदर omega 3 fatty acids की डिफिशियंसी की तरफ इशारा करते हैं। इसके साथ साथ वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपके अंदर ये लक्षण पाए जाते हैं, यानी अगर आपके अंदर omega 3 fatty acids की डिफिशियंसी हो रही है तो उसको आप कैसे दूर कर सकते हैं, उसके लिए कौन-कौन से उपाय अपना सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, omega 3 fatty acids हमारी बॉडी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ही एसेंशियल है हमारे लिए। इसकी इंपॉर्टेंस का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि हमारे brain का एक बहुत बड़ा पोर्शन जो है वो omega 3 fatty acid से ही बना होता है। आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि हमारे brain का करीब साठ परसेंट हिस्सा जो है वो फैट्स से बना होता है और इस साठ परसेंट में से भी तीस परसेंट जो हिस्सा है वो अकेला इस omega 3 fatty acid से बना होता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना ज़रूरी है हमारे लिए omega 3 fatty acid. Unfortunately omega 3 fatty acid को हमारी बॉडी बना नहीं सकती है, तो इसको हमें सिर्फ बाहर से अपनी डाइट के ज़रिए ही लेना ज़रूरी होता है। तो अगर किसी कारण से हमारी डाइट के अंदर ये डिफिशिएंट हो जाता है, हम कुछ ऐसी चीज़ें खाते हैं जिनके अंदर ये कम पाया जाता है, तो उसकी वजह से हमारे अंदर इसकी डिफिशिएंसी हो सकती है, जिसके कुछ लक्षण भी हमारे अंदर नज़र आते हैं जिनको समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। omega 3 की डेफिशिएंसी की वजह से सबसे पहला लक्षण जो आपको दिखाई दे सकता है वो है ड्राई स्किन, यानी आपकी स्किन के अंदर ड्राइनेस होना, रफ होना और स्केली होना एक बहुत बड़ा लक्षण है कि आपके अंदर omega 3 fatty acids की कमी हो रही है। इसके अलावा आपकी जो hair हैं वो भी ड्राई होने लगते हैं, बालों के अंदर खुश्की आने लगती है, बाल आपके थिन होने लगते हैं। ये भी अक्सर आपके अंदर omega 3 fatty acids की डिफिशियंसी की वजह से हो सकता है। इसके अलावा डर्मेटाइटिस की शिकायत या सोरियासिस की शिकायत भी अक्सर उन लोगों के अंदर देखी जाती है जिनके अंदर omega 3 fatty acids की कमी होती है, और omega 3 fatty acids के सप्लीमेंट्स लेने से ऐसे लोगों को काफ़ी ज़्यादा आराम भी मिल जाता है। इसके अलावा एज रिलेटेड मैक्यूलर डीजनरेशन भी एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि अक्सर omega 3 fatty acids की कमी की वजह से बढ़ जाती है। एज रिलेटेड मैक्यूलर डीजनरेशन का मतलब है कि आपकी आंखों के अंदर ऐसे चेंजेस आना जो कि उम्र के बढ़ने के साथ आते हैं। ऐसे चेंजेस आपकी आइज़ को डिजनरेट करते हैं और आपकी विजन में प्रॉब्लम्स आने लगती हैं, आपको आंखों की अलग-अलग तरह की बीमारियां पैदा होने लगती हैं। ऐसी प्रॉब्लम्स भी जो हैं अगर आपके अंदर omega 3 कम होता है तो उसकी वजह से बढ़ जाती हैं। इसके अलावा आपके अंदर एरिथमिया हो सकता है, यानी आपकी जो हार्ट की रिदम है वो गड़बड़ कर सकती है। आपके अंदर फैटी लीवर भी पाया जा सकता है। अब ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग है आपके लिए, क्योंकि आप सोच रहे होंगे कि फैटी लीवर में तो फैट ही बढ़ता है और हम फैट को कम करने के लिए फैट ले रहे हैं। दोस्तों, फैटी लीवर के अंदर अगर आप omega 3 fatty acids के सप्लीमेंट्स लेते हैं या कुछ ऐसी चीज़ें लेते हैं जिसके अंदर इस तरह के गुड कोलेस्ट्रॉल और गुड फैट्स होते हैं, तो उससे आपको बजाय नुकसान के फ़ायदा होता है। तो अगर आपके अंदर फैटी लीवर हो रहा है तो ये भी एक लक्षण होता है कि आपके अंदर हो सकता है omega 3 fatty acids की कमी हो रही हो। इसके अलावा अगर आपके अंदर omega 3 fatty acids कम होते हैं तो उसकी वजह से बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन बढ़ जाता है, अर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम्स जो हैं या अलग अलग तरह के इन्फ्लामेशंस बॉडी में जो हैं वो बढ़ जाते हैं। आपको गैस्ट्राइटिस की शिकायत हो सकती है, आपके गट के अंदर इन्फ्लामेशन हो सकता है और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो कि आपके अंदर omega 3 fatty acids की डिफिशियंसी की वजह से हो सकती हैं। इसके अलावा एंजाइना भी आपके अंदर देखी जा सकती है, यानी आपको चेस्ट पेन की शिकायत भी हो सकती है। अलग अलग तरह की हार्ट डिजीज़ जैसे कि कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ या फिर आपके अंदर मायोकार्डाइटिस या इस तरह की और प्रॉब्लम्स आपके अंदर पाई जा सकती हैं। आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ हो सकता है। अगर आपके अंदर दोस्तों डिप्रेशन की शिकायत हो रही है और इसका आपको कोई रीज़न समझ में नहीं आ रहा है तो ये भी आपके अंदर omega 3 fatty acids की कमी की वजह से हो सकता है। बहुत कॉमनली देखा जाता है कि जिन लोगों के अंदर omega 3 fatty acids पूरी नहीं होते हैं उनके अंदर डिप्रेशन काफ़ी ज़्यादा होता है। इसके अलावा आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है और आपके अंदर मेमोरी वीक हो सकती है, यानी चीज़ों को याद रखने की जो आपकी ताकत है वो कम हो जाती है। इन लक्षणों को देख के दोस्तों सीधे सीधे एक बात समझ में आती है कि जब हमारी बॉडी के अंदर omega 3 fatty acids की कमी हो जाती है, इसकी डिफिशियंसी हो जाती है, तो उसका सीधा सीधा असर हमारे बॉडी के मेनली तीन सिस्टम्स के ऊपर पड़ता है। पहला सिस्टम है हमारी स्किन, दूसरा है हमारा हार्ट और तीसरा है हमारा brain. तो अगर आपके अंदर omega 3 fatty acids की डिफिशियंसी के ये साइंस एंड सिम्टम्स पाए जा रहे हैं तो आपको क्या करना है? आपको अपनी डाइट के अंदर दोस्तों ऐसी चीज़ों के कंजम्पशन को बढ़ा देना है जिनके अंदर omega 3 fatty acids ज़्यादा क्वांटिटी में पाए जाते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके अंदर आपको ज़्यादा मात्रा में omega 3 fatty acids मिलते हैं। तो जितनी भी फैटी फिशेज़ होती हैं, यानी ऐसी फिशेज़ जिसके अंदर चर्बी ज़्यादा होती है, वो omega 3 fatty acids का एक बहुत बढ़िया सोर्स होते हैं। फैटी फिशेज़ में सामन आती है, टूना आती है, या अपने इंडिया में अगर देसी मछली की मैं बात करूँ तो सिंघाड़ा एक ऐसी मछली है जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपको फैट मिलता है, तो ये भी एक अच्छा सोर्स है omega 3 का। इसके अलावा जितने भी अदर सी फूड्स हैं, चाहे वो श्रिम हो चाहे वो ओइस्टर्स हो, इनके अंदर भी आपको omega 3 काफ़ी मिल जाते हैं। कॉड लिवर ऑयल के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में omega 3 fatty acids मिलते हैं और होल एग के अंदर यानी अंडे के अंदर, स्पेशली उसकी जर्दी के अंदर आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में omega 3 fatty acids मिलते हैं। तो इन सभी चीज़ों को आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। एक चीज़ आपने नोटिस करी होगी कि जितनी भी चीज़ें मैंने आपको अभी बताई हैं ये सब की सब नॉन वेजिटेरियन हैं। तो मेनली दोस्तों जितने भी नॉन वेजिटेरियन आइटम्स होते हैं उनके अंदर ही ज़्यादा मात्रा में आपको omega 3 fatty acids मिलते हैं और जो नॉन वेजिटेरियन आइटम्स से आपको omega 3 मिलते हैं वो ज़्यादा सुपीरियर क्वालिटी के होते हैं। अगर मैं प्लांट सोर्सेज की बात करूं तो उससे भी आपको omega 3 fatty acids मिल सकता है। फॉर एग्जांपल शिया सीड्स के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा omega 3 fatty acid मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों अलसी के जो बीज होते हैं यानी फ्लैक्स सीड्स होते हैं उनके अंदर भी आपको काफ़ी ज़्यादा मात्रा में omega 3 मिल जाता है और अखरोट के अंदर भी ये पाया जाता है। तो इनसे भी आप इसकी पूर्ति कर सकते हैं। लेकिन जो प्लांट सोर्सेज से लिए गया omega 3 होता है वो थोड़ा इंफीरियर क्वालिटी का होता है। ये होता है ए एल ए टाइप का। ये उतना इफेक्टिव नहीं होता है जितना कि एनिमल सोर्सेज से लिया गया ई पी ए और डी एच ए होता है। बट स्टिल अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप इन सोर्सेज से भी omega 3 fatty acids की कमी को पूरा कर सकते हैं। डाइट के अलावा आप सप्लीमेंट्स की मदद से भी अपने अंदर omega 3 fatty acids की पूर्ति कर सकते हैं।
बहुत सारे अलग अलग तरह के सप्लीमेंट्स मार्केट में अवेलेबल हैं। कुछ वेजिटेरियन सोर्सेज से आपको omega 3 fatty acid देते हैं, कुछ नॉन वेजिटेरियन सोर्सेज से देते हैं। मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आपको हमेशा fish oil के कैप्सूल लेने चाहिए, क्योंकि फ़िश से मिलने वाला जो omega 3 fatty acid है ये बेस्ट कंसीडर किया जाता है। वैसे तो मार्केट में बहुत सारे अलग अलग तरह के फ़िश ऑयल्स अवेलेबल हैं, बहुत सारे ब्रांड्स, बहुत सारी कंपनीज इसको बनाती हैं दोस्तों। लेकिन अगर आप मेरा रिकमेंडेशन जानना चाहते हैं तो मैं पहले भी कई बार रिकमेंड कर चुका हूं और आज एक बार फिर आपको रिकमेंड कर रहा हूं कि आप अगर बेस्ट क्वालिटी का omega 3 fatty acid लेना चाहते हैं, fish oil capsule लेना चाहते हैं, तो आपको एनवेदा का ये omega 3 fatty acid वाला fish oil लेना चाहिए। ये एनवेदा का एक बहुत ही अच्छा सुपीरियर प्रोडक्ट है जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। अमेजन पे, फ्लिपकार्ट पे आप इसके रिव्यूज़ देख सकते हैं। इनफैक्ट मैंने खुद भी चेक किए हैं और मैं अपने पेशेंट्स को भी इसको काफ़ी बार दे चुका हूँ, काफ़ी लोगों ने इसको इस्तेमाल किया है और अब तक जो फीडबैक है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी, बहुत पॉजिटिव और इनकरेजिंग मिल रही है। तो इसी वजह से एक बार फिर से आपको इसको रिकमेंड कर रहा हूँ। इसके एक कैप्सूल के अंदर दोस्तों आपको 1000 मिलीग्राम fish oil मिलता है, जिसके अंदर आपको टोटल 300 मिलीग्राम EPA और DHA मिलता है, जो कि आपकी डेली रिक्वायरमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छी चीज़ है। एक और बहुत अच्छी और पॉजिटिव चीज़ जिसकी वजह से मैं इस fish oil capsule को आपको रिकमेंड करता हूँ वो ये दोस्तों कि इसके अंदर आपको कोई भी हैवी मेटल्स जैसे मरकरी वगैरह या कोई भी टॉक्सिक सब्सटेंसेस नहीं मिलते हैं, क्योंकि जितनी भी फिशेज़ होती हैं वो सब की सब यूजुअली समुंदर के अंदर पाई जाती हैं, वहीं से उनको पकड़ा जाता है और वहीं से उनका फैक्ट्रीज़ में लाके ये जो ऑयल है वो एक्सट्रैक्ट किया जाता है। इस दौरान क्या होता है कि अगर वो जो फिशेज़ हैं जहाँ से उनको लिया गया है, अगर उस जगह पर पॉल्यूटेंट्स ज़्यादा हैं, जो कि बहुत ही कॉमनली आजकल है, इससे कोई बच ही नहीं सकता, क्योंकि जितनी भी इंडस्ट्रियल वेस्ट है वो सब के सब सीज में और रिवर्स में ही डंप हो रही है। तो जितनी भी फिशेज़ होती हैं अक्सर उनके अंदर इस तरह की चीज़ें पाई जाती हैं। हैवी मेटल्स जैसे कि मरकरी है या इंडस्ट्रियल टॉक्सिन्स हैं या केमिकल्स हैं, वो इन लोग इनके मछलियों के अंदर चले जाते हैं। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जो सप्लीमेंट आप ले रहे हैं वो इन चीज़ों से प्योर हो, वो किसी ऐसी टेक्निक से बनाया गया हो जिससे कि ये सारी चीज़ें उसमें से निकल गई हों। तो ये एनवेदा का जो fish oil capsule है इसके अंदर आपको इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि कोई भी हैवी मेटल या कोई भी ऐसी चीज़ इसके अंदर आपको नहीं मिलेगी जो कि आपके लिए नुकसानदायक हो। ये W H O G M P certified product है जिसको आप आराम से रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में एक या दो कैप्सूल डेली इसका आप ले सकते हैं और जो omega 3 fatty acids की कमी आपकी बॉडी के अंदर होगी वो बहुत जल्दी इसकी मदद से पूरी आप कर सकते हैं। प्राइस की अगर मैं बात करूं तो इस प्रोडक्ट का प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकल है। अगर आप सिमिलर दूसरी कंपनीज़ के ब्रांड से इसको आप कंपेयर करेंगे तो आप पाएंगे कि इस प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो उनके मुकाबले करीब 1/3 है। तो आपकी जेब पे भी ज़्यादा भारी नहीं पड़ता है, क्वालिटी भी आपको अच्छी मिलती है और आपको रिजल्ट्स भी ज़्यादा सुपीरियर मिलते हैं। तो इस प्रोडक्ट को अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो उसके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे, वहाँ से क्लिक करके आप डायरेक्टली इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो यहाँ तक आपने देख ली है और आपको अच्छी लगी है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए।
इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और लोग भी इससे कुछ नया सीख सकें और अपनी सेहत का ज़्यादा बेहतर तरीके से ध्यान रख सकें। इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.